Nagpur के मेडिकल चौक पर चौबीसों घंटे वाहनों का आवागमन जारी रहता है। यहाँ की खराब सड़कें जन सामान्य के लिए जान का जंजाल बन गई है। अस्पताल में मरीजों के साथ ही उनके परिजन भी आते हैं। इसके अलावा डॉक्टर, नर्स और स्टाफ की 24 घंटे की ड्यूटी होने से आवाजाही बनी रहती है। सड़कों पर गड्ढों की भरमार से वाहन चालकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। अनगिनत गड्ढों की वजह से ऑटो चालकों की लंबी कतारें लग जाती है। बावजूद इसके प्रशासन द्वारा इस ओर गंभीरता से ध्यान नहीं दिया जा रहा है। नतीजतन जनसामान्य को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। मेडिकल में सुबह से लेकर रात तक एंबुलेंस का आना जाना लगा रहता है। यही वजह है कि आसपास की सड़कों के साथ ही ट्रैफिक व्यवस्था भी सुचारू होना चाहिए, लेकिन यहाँ अव्यवस्था का आलम नजर आता है। पुराने ओपीडी गेट के सामने सड़क पर गड्ढों की भरमार है। एक दो नहीं बल्कि पूरी सड़क से ही डामर गायब हो गया है। यहाँ मेडिकल स्टोर के साथ ही नाश्ते की भी दुकानें हैं, लेकिन इन दिनों ओपीडी का गेट बंद होने से सड़क पर ऑटो वाले सवारियों के इंतजार में खड़े हो जाते हैं। इतना ही नहीं, सड़क पर दुकानों में आने वाले ग्राहकों की गाड़ियां खड़ी होने से कई बार एंबुलेंस वालों को भी दिक्कतें आती हैं। सड़क की हालत पिछले कई दिनों से खस्ताहाल है, लेकिन प्रशासन द्वारा ध्यान नहीं दिया जा रहा है। लॉकडाउन से लेकर अब तक डामरीकरण नहीं हुआ है। यही वजह है कि वाहन चालकों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। वहीं दूसरी ओर तुकड़ोजी चौक की ओर से जाने वाले रोड पर मेडिकल स्टोर्स की लाइन में ऑटो वालों ने स्टैंड बना लिया है। यहाँ कतार से ऑटो खड़े किए जाते हैं। इस वजह से और अधिक ट्रैफिक की समस्या उत्पन्न हो जाती है। यहाँ पर अक्सर दुर्घटना का खतरा बना रहता है। चौक को छोड़ चारों ओर से सीमेंट रोड बनाई गई है। इस वजह से चौक के आसपास बने गड्ढों को बुझाने के लिए किसी का ध्यान नहीं दिया जा रहा है। बैद्यनाथ चौक की ओर जाने वाले मार्ग पर जानलेवा गड्ढे बने हैं। इस टर्निंग पर वैसे भी वाहनों की गति धीमी हो जाती है। वहीं दूसरी ओर गड्ढों की वजह से दिक्कतें बढ़ जाती हैं। प्रशासन द्वारा जल्द से डामरीकरण सहित सुधार करने की मांग की जा रही है।